नाश्कार दोस्तों मैं हूँ प्रदी नेच्रोमेटिक हीलिंग रिशर्च सेंटर से नेच्रोमेटिक हीलिंग रिशर्च सेंटर बहुत सवारे जो लोग हैं मुझसे पूछते हैं यह वर्ड नेच्रोमेटिक क्या है नेच्रोमेटिक, ओटोमेटिक सा भी लगता है, नेच्रोपेथी जासा भी लगता है, लेकिन ये बिलकुल अलग चीज है, क्योंकि नेच्रोमेटिक एक ऐसा विश्वास है, एक ऐसा ट्रस्ट है, एक ऐसा यकीन है कि नेचर अपने आप स्वतेही ओटोमेटिकले हमारा ध्या रखती है इसी को प्रेक्टिस करते हुए मैंने देखा 20-30 सालों से मैं प्रेक्टिस में हूँ और मैंने ये पाया कि जो नेचर है ये हमारा अपने आप ध्यान रखती है हमारा वस काम यह है कि उसका सम्मान करें जैसा वो चाहता है वैसा हम करते रहें वरना तो आपने आज द सूखा यानि नेचर के साथ अगर हम रहते हैं नेचर की बात को मानते हैं नेचर में जितने मीं जीव हैं जन्तु हैं या और कोई मीं चीज चाहे वो पहाड़ ही हैं चाहे वो नदिया ही हैं अगर हम उनके साथ समझ से बना के रहते हैं तो हम ठीक रहते हैं अब इसको समझ जैसे आप जो पैदा हुए पैदा होने से पहले मा के गर्ब में रहें मा की गर्ब में आपके कोई हाथ पैर काम नहीं कर रहे थे कि आप खाना खालो अपने आप आपको किसी ने नहीं सिखाया या आपका कोई टीचर नहीं था इविन आपकी हमारी माता ने भी नहीं सिखाया कि कैसे सांस लेना है लेकिन हमारा कोई महाँ पे देख भाल कर रहा था गर्भ में और हम उसी गर्भ में रहते हुए बिना किसी चीज को सीखे हुए हम वहीं भी सांस भी लेना सीख रहे थे, हम खा भी रहे थे, हम मल मोतर त्याग भी कर रहे थे, हमारा दिल भी धड़क रहा था, हमारे ओर्गन्स भी काम कर रहे थे, जैसी हमारा जन्म हुआ, हमने कभी सांस नहीं ले थी, लेकिन बाहर निकलते हैं, हमने सांस लेना सीख लिया, किसी ने सिखाया किसी ने सिखाया हम यतने बड़े नहीं पैदा होते हैं कि हमें कोई सिखाय के सांस कैसे लेना है कौन सिखाता है वो नेचर सिखाते हैं ऐसी खाने की बात है आप पैदा हुए उससे पहले ही माता के इस्तनों में दूद आ जाता है आपको कोई चिंता करने की जरूत नहीं है आप ऐसी इस्तिति में नहीं हो सकते हम मानव जो हैं हम ऐसी इस्तिति में नहीं होते कि हम खुद खड़े होके अपना भोजन लेले जैसे जानवर के बच्चे खड़े होके अपने आप दूद पीने लगते हैं अपनी मा का हमें अपने आप ही यह समझे कि आप को सब कुछ मिल जाता है तो हम जब आठ तरह की वैलनेस की बात करते हैं तो हम जो ज़ादा बेमार हैं वो डरने से हैं अगर हम यह सोच ले कि नेचर हमारा ख्याल रखती है और हम नेचर के साथ साथ चलते रहें तो आप जितने बड़ी-बड़ी बाते लोगों की सुनते हैं कि हमने इतनी महनत की उतनी महनत की ऐसी महनत सभी करते हैं लेकिन जो नेचर के साथ जिन्होंने बैलेंस बना लिया वो लोग किसी भी तरह की तरक्की पा लेते हैं अच्छा सोचो आप छोटे से होते हो मैं अपने बारे में बात करूँ तो मैंने क्या सोचा होगा सोचा और मैं चलता रहा, एक काम में सतत लगा रहा और मेरा यकीन था नेचर के उपर कि नेचर कुछ ना कुछ अच्छा करेगी तो आज आप लोगों के सामने हूँ एक नई थरफी का founder inventor की तरह से ऐसी ओर लोगों के साथ भी है आप वो कितने भी motivational speech दे लें लेकिन जब आप उनसे बैट के अराम से अपने लोगों के बीच में बैट के वो बाते करते हैं तो जरूर बताते हैं कि अपने आप हो गया और अपने आप हो गया का मतलब क्या है नेचर करती है इसी बात को ध्यान में रखते हुए क्योंकि यह बात मैंने अपसे 20-25 साल पहले समझ ली थी कि सब कुछ नेचर ही गरती है, तो इसलिए मैंने यह वर्ड दिया, नेचरोमेटिक हेलिंग, और नेचरोमेटिक वेलनेस मेनेजमेंट मेथड ही हमारी थेरपी का नाम है, तो आप भी ऐसा कर सकते हैं, आटो तरह की व होड़ी वो तक जो आपको मुश्किल आ रही है इस बात में, तो आप हमसे संपर्ख करें, नेचरोमेटिक वेलनेस मेनेजमेंट के मास्टर्स वर्ड वाइड काम कर रहे हैं, सर्विसेस दे रहे हैं, और हमें बड़ी खुशी होगी हम आपकी भी मदद करना चाहते हैं, किसी भी NWM मास्टर को आप सर्च कर लें, गूगल करेंगे तो मिल जाएंगे, फेस्बुक पे हम मिल जाएंगे, आपका स्वागत है, थैंक्स वर वाचिंग, इस संदेश को और लोगों तक पहुचा है, जिनका एक क्वेशन था कि नेचरोमेटिक क्यों नाम दिया, उनको